हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में कवर करेंगे मैच नंबर सत्रह Big Bash League T twenty का, जो खेला जाएगा सिडनी थंडर्स और Brisbane Heat की team के बीच में। अच्छे से कवर करेंगे क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी भाई, कौन से प्लेयर परफॉर्म कर सकते हैं, कौन से प्लेयर फ्लॉप जा सकते हैं, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको करनी, सारा डिस्कशन करेंगे। अब देखो लास्ट मैच की अगर मैं बात कर लूँ, जो भैया यहाँ पे खेला गया था बिग बैश लीग का, उसके अंदर हमने एक तरफा विन करा था। देखो हमने बाईस कॉन्टेस्ट, मैं अपनी बताऊँ भाई बाईस कॉन्टेस्ट मैंने वोन किए, सॉरी कॉन्टेस्ट जो है ज्वाइन करे थे, और जिसमें से अट्ठारह कॉन्टेस्ट मैंने वोन किए थे, और जिसका जो स्क्रीनशॉट है वो आपको हमारे Telegram Channel पर भी मिलेगा, आप लोग जाके देख सकते हो। देखो जो जेन्युइन चीज़ें रहेंगी ना, सिर्फ आपको वहाँ यहाँ पे ना वही बताई जाएंगी, ठीक है। अट्ठारह कॉन्टेस्ट मैंने वोन करे, आप लोग जाके जो स्क्रीनशॉट है Telegram Channel पर भी देख सकते हो। Telegram Channel का जो लिंक है वो आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में मिलेगा, आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टेलीग्राम से जुड़ने का आपको बेनिफिट ये दूसरा भी मिलेगा कि टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी या फिर फाइनल team में लास्ट मोमेंट पर कोई चेंज करना पड़ेगा ना, आपको टेलीग्राम पर अपडेट मिल जाएगी, ठीक है। लिंक नीचे comment सेक्शन में, आप लोग ज्वाइन जरूर कर लेना। इस मैच को कवर करेंगे, क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी, सबसे पहले पूरे स्टेट्स देखेंगे, उसके बाद में भैया team कॉम्बिनेशन पे चलेंगे। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ यहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ दोस्तों, जेम्स बेजले इस मैच में नहीं खेलने वाले। अगर आप लोगों ने अपनी team में पिक कर रखा है तो आप लोग ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि देखो Brisbane Heat का जो स्क्वाड है वो अनाउंस हो चुका है और उसके अंदर जेम्स बेजले का नाम नहीं है, मतलब जेम्स बेजले इस मैच में आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। आप लोगों ने अगर team में पिक कर रखा हो तो भाई आप लोग ड्रॉप करके चल सकते हो, ठीक है। मैच की शुरुआत करें उससे पहले इतना ही कहूँगा दोस्तों, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अगेन रिपीट कर रहा हूँ भाई, Telegram Channel ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे दोनों टीम्स के सबसे पहले एक बार परफॉर्मेंस की बात कर ले तो सिडनी थंडर की जो team है चार मैच खेले भाई, एक ही मैच वोन कर पाई है, तीन मैच अपने हार चुके हैं। जबकि Brisbane Heat की अगर हम लोग बात करेंगे तो तीन मैच खेले हैं, एक मैच अपना वोन कर चुके हैं, जबकि दो मैच ये भी team हार चुकी है। तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस दोनों टीम्स के साइड से हमें अब तक देखने को नहीं मिला। लेकिन अपना जो मेन फोकस रहेगा वो इस मैच पर रहेगा, पीछे टीम्स कैसा खेली उससे अपना कोई मतलब नहीं बनता। इस चीज़ के ऊपर बात करेंगे जो हमें इस मैच में ट्राई करनी है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। वेन्यू रहेगा सिडनी शो ग्राउंड स्टेडियम के ऊपर मैच खेला जाएगा। टोटल टी ट्वेंटी यहाँ पे उनतीस मैचेस हुए, जहाँ पे सोलह वोन करे फर्स्ट बैटिंग ने और तेरह वोन करे सेकंड बैटिंग ने। ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ तीन मैच का डिफरेंस है। और तीन मैच के डिफरेंस पे हम लोग ये नहीं मान सकते कि फर्स्ट बैटिंग के फेवर में यहाँ पे ज़्यादा चीज़ें जा सकती है या फिर सेकंड बैटिंग के जा सकते। देखो ओवरऑल आंकड़े देखेंगे उनके बेस पे जो भी team अच्छा खेलेगी डेफिनेटली मैच को वोन करेगी। बाकी आगे और आंकड़े देखेंगे उनसे हमें और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। एवरेज जो स्कोर है पहले इनका लगभग एक सौ सत्तावन या फिर आप लोग एक सौ साठ के आसपास मान के चलो, ठीक है। सबसे बड़ा स्कोर यहाँ पे पर्थ की team ने कर रखा है एक सौ पचानवे रन। सबसे कम स्कोर यहाँ पे सिडनी थंडर के नाम है पंद्रह रन, और ये इसी सीजन में बनाए थे, वो भी आपको ध्यान होना चाहिए। नीचे चलेंगे स्कोरिंग पैटर्न में देखेंगे एक सौ पचास से कम दस बार स्कोर बना, एक सौ पचास से।
एक सौ उनहत्तर के बीच में ग्यारह, एक सौ सत्तर, एक सौ नवासी सात टाइम्स और यहाँ पे एक सौ नब्बे से ज़्यादा का स्कोर एक बार। अब देखो एक सौ नब्बे से ज़्यादा का स्कोर सिर्फ एक बार बना, मतलब हाई स्कोरिंग वेन्यू शायद ये देखने को आपको ना मिले। अगर मैं दोनों को ऐड करता हूँ दस और ग्यारह मतलब इक्कीस टाइम्स, इक्कीस टाइम ऐसा देखने को मिला, जबकि भैया एक सौ सत्तर से ना कम का स्कोर बना है, मतलब बॉलिंग के फेवर में चीज़ें जा सकती हैं। आंकड़े देख के तो अपने को यही लगता है, बाकी ऐसे भी मैचेस यहाँ पे हो सकते हैं भाई जिनमें बड़ा स्कोर भी बनाओ, जैसे कि एक मैच आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जहाँ पे एक सौ नब्बे से ज़्यादा का भी स्कोर बनाए, तो रेयरली केसेस में वो चीज़ें देखने को मिल सकती है। बट ओवरऑल अगर आंकड़े देखे जाएंगे तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक सौ पचपन, एक सौ साठ के आसपास ही स्कोर मान के चलो, मतलब बॉलर्स के लिए शायद यहाँ पे हेल्प आपको अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें, लास्ट के दस मैचेस में अठहत्तर विकेट पेसर्स के नाम यानी कि तेज़ गेंदबाजों के नाम रहे, तो वहाँ पे स्पिनर्स ने जो है चालीस विकेट लिए हैं, तो दोनों आपको ठीक ठाक परफॉर्म करते हुए दिखेंगे। बाकी फॉरेन पिचेस पे नॉर्मली होता है कि पेसर्स अच्छा परफॉर्म करते हैं अगर स्पिनर्स के साथ कंपेयर किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे स्पिनर्स ने भी अच्छे विकेट निकाले, तो स्पिनर्स के लिए भी थोड़ी बहुत हेल्प यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। रिसेंट मैचेस की बात करते हैं जो इस वेन्यू पे खेले गए, लास्ट मैच हुआ था सोलह दिसंबर दो हज़ार बाईस को। एडिलेड स्ट्राइकर्स की टीम ने एक सौ उनतालीस करे थे जब पहले बैटिंग करना ही नौ विकेट पे सिडनी थंडर यहाँ पे पंद्रह के स्कोर पे ऑल आउट हुई थी, जो कि भैया अनएक्सपेक्टेड चीज़ थी। इतनी तो यार मेरे हिसाब से कोई उम्मीद भी नहीं कर सकता, शायद इन्होंने खुद भी ना करी होगी कि पंद्रह के स्कोर पे आउट हो जाए। भाई पचास साठ रन बनाई तो चलो फिर भी मानते कि चलो ठीक ठाक बैटिंग करी फिर भी, लेकिन पंद्रह तो भाई समझ से बाहर ही है। टोटल विकेट देखेंगे उन्नीस लगभग मान के चलो, दोनों टीम्स ऑल आउट हुई थी। एक सौ चौबीस रन से एडिलेड स्ट्राइकर्स ने मैच को वोन किया था। दो जनवरी दो हज़ार बाईस को मैच हुआ, सिडनी की टीम ने एक सौ बहत्तर करे सात विकेट पे, जो कि टी ट्वेंटी के हिसाब से एक अच्छा टोटल है, कोई भी वेन्यू हो। एडिलेड स्ट्राइकर्स की टीम ने एक सौ चौवालीस करे दस विकेट पे, चेज नहीं कर पाई सेकंड बैटिंग वाली टीम। टोटल यहाँ पे विकेट सत्रह गिरे थे दोनों पारियों में, जबकि सिडनी थंडर की जो टीम है उसने अट्ठाईस रन से मैच को वोन किया था। छब्बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को मैच हुआ, सिडनी की टीम ने एक सौ अड़सठ करे चार विकेट पे, बढ़िया टोटल है। अगर देखा जाएगा यहाँ पे टी ट्वेंटी मैचेस के हिसाब से सिडनी थंडर की टीम अगेन यहाँ पे ऑल आउट होकर गई थी, एक सौ बयालीस बनाए, सेकंड बैटिंग करना ही। टोटल विकेट की अगर बात कर ले तो चौदह गिरे थे, जबकि सिडनी सिक्सर्स की टीम ने मैच को तीस रन से वोन किया था और डकवर्थ लुइस का यहाँ पे यूज़ किया गया था, मतलब मैच के अंदर बारिश हमें देखने को मिली थी, ओवर कम हुए थे। मैच नंबर चार दोस्तों बारह जनवरी दो हज़ार सॉरी बारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, सिडनी थंडर एक सौ इक्यावन पाँच विकेट पे, टी ट्वेंटी के हिसाब से एवरेज स्कोर है। मेलबर्न स्टार्स एक सौ पचपन बनाई चार विकेट पे चेज कर लिया। मेलबर्न स्टार्स ने विकेट से छः विकेट से मैच को वोन किया, टोटल विकेट गिरे नौ। काफ़ी कम विकेट देखने को मिले इस मैच में, जबकि स्कोर भी देखेंगे हम लोग उतना बड़ा यहाँ पे नहीं बना था, ठीक है। मैच नंबर पाँच ग्यारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, पर्थ की टीम ने एक सौ पचानवे, जो कि काफ़ी बड़ा टोटल है किसी भी वेन्यू पे। एडिलेड स्ट्राइकर्स चेज करना ही एक सौ छियालीस पे ऑल आउट होकर उनचास रन से मैच को विन किया पर्थ स्कॉर्चर्स ने। अब देखो एडिलेड स्ट्राइकर्स भी मेरे हिसाब से अपनी जगह सही है, क्योंकि भैया देखो इतने बड़े स्कोर का अगर पीछा करना है यानी कि चेज करने उतरी है टीम, तो या तो उनके पास में देखो दो ही ऑप्शन है, या तो वो टीम ऑल आउट होकर चली जाए या भैया ऐसा रन चेज कर दे जो कि किसी ने एक्सपेक्ट भी ना करी हो। तो वही चीज़ हुई एडिलेड स्ट्राइकर्स के साथ में कि देखो यहाँ पे चेज करने के चक्कर में पूरी ही टीम ऑल आउट ही थी, बट ठीक है यार वो चीज़ें चलती जब सामने का बड़ा स्कोर होता है। टोटल इस मैच में ग्यारह विकेट गिरे थे। अच्छे से ये रिसेंट मैचेस जो आपको देखने भाई कितने रन कहाँ पे बन रहे हैं, कितने विकेट गिरते हुए दिख रहे हैं, उसी हिसाब से फिर अपने को टीम कॉम्बिनेशन सेट करना पड़ेगा।
हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं, जो लास्ट के पांच मैचेस दोनों टीम्स के बीच में खेले गए। यहाँ पे देखेंगे थंडर ने वो किया भाई साहब, अगेन थंडर ने वो किया, फिर से Brisbane Heat, फिर से Brisbane Heat और यहाँ पे थंडर की टीम ने मैच को वोन किया। मतलब यहाँ पे देखेंगे तीन मैचेस सिडनी थंडर के नाम रहे तो दो मैचेस यहाँ पे Brisbane Heat ने अपने नाम किए हैं। तो ऑन एन एवरेज परफॉर्मेंस है दोनों टीम का, किसी एक को हम लोग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग या फिर ज़्यादा वीक नहीं समझ सकते। नीचे चलते दोनों टीम्स के बीच में जो तीन हेड टू हेड मैच हुए पीछे, ठीक है, यानी कि जो लास्ट तीन हेड टू हेड मैच है उनके बारे में बात करते हैं। यहाँ से चीज़ें क्लियर होंगी कि दोनों टीम्स जब भी एक दूसरे के सामने खेली है तो कैसा परफॉर्मेंस कौन सी टीम की साइड से देखने को मिल पाता है। जो लास्ट मैच हुआ था दोस्तों दोनों टीम्स के बीच में, वो हुआ था उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। सिडनी की टीम ने एक सौ छियानवे वगैरह जब पहले बैटिंग करना ही बीस ओवर कंप्लीट खेले। Brisbane Heat की टीम जो टीम है वो एक सौ तैंतालीस के स्कोर पे पूरी ऑल आउट होगी। साढ़े सत्रह ओवर बैटिंग करी सिडनी थंडर की टीम ने एक सौ दस रन से मैच को वोन किया था। टोटल विकेट देखेंगे इस मैच में सत्रह गिरे थे। मैच नंबर दो देखते हैं, छः दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को खेला गया। Brisbane Heat की टीम ने एक सौ चालीस रन बनाई आठ विकेट पे। पहले बैटिंग करना ही कोई मेरे हिसाब से बड़ा स्कोर नहीं था ये। सिडनी थंडर की टीम ने एक सौ इकतालीस पे तीन बना के भैया चेज कर दिया, सत्रह ओवर में सात विकेट से मैच को विन कर लिया। यहाँ पे टोटल ग्यारह विकेट गिरे थे, लेकिन Brisbane Heat उतना अच्छा नहीं खेल पाई, ना कि पहले मैच में उतना बढ़िया खेली। एक सौ चालीस के आसपास स्कोर पहले मैच में बनाया, एक सौ चालीस के आसपास का ही स्कोर यहाँ पे देखोगे तो सेकंड मैच में बनाया था। मैच नंबर तीन देखेंगे इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस, सिडनी थंडर की टीम ने एक सौ अट्ठावन बनाए आठ विकेट पे। एवरेज स्कोर था टी ट्वेंटी के हिसाब से। Brisbane Heat यहाँ पे बढ़िया खेल के गई और चेज भी किया, एक सौ बासठ रन बनाई उन्नीस ओवर में लगभग, और Brisbane Heat ने यहाँ पे सात विकेट से मैच को वोन किया था, जबकि टोटल विकेट यहाँ पे ग्यारह गिरे थे। अब देखो ये तो है रिसेंट मैचेस की बात, ठीक है। अब आप लोग बिल्कुल ही रिसेंट मैचेस के बेस पर भी नहीं चलोगे, वो चीज़ मैं आपको पहले क्लियर कर रहा हूँ। देखो बाकी चैनल वाले आपको क्या बताएंगे भाई, मुझे उस चीज़ से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं आपको एक ही चीज़ बोलता हूँ, जो आपको यहाँ पे चीज़ें मिलेगी ना बिल्कुल जेन्युइन मिलेगी। मेरे हिसाब से जो चीज़ आपके लिए बेस्ट हो सकती है ना वो मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। बाकी अगर आप लोग टीम कॉपी करने पे बैठे रहते हो तो भाई वो आपकी गलती है, मेरी गलती नहीं है। मैं आपको हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ, वीडियो कंप्लीट देखो, जो चीज़ें आपको बताई जा रही है भाई उनको सुनो समझो। पूरे स्टेट्स यार आपके सामने, आप लोग खुद से भी टीम बना सकते हो। मेरे हिसाब से इतनी चीज़ें देखने के बाद में आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं बचना चाहिए। फिर भी टीम कॉपी करने पर अगर आप बैठे हो ना तो भाई फिर तो देखो आपको आपकी गलती है, क्योंकि मैं हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ, कभी भी किसी की जो टीम है ना उसको कॉपी मत करो। टीम देखो किसी की अगर आपको देखनी है, कोई भी हो भैया, देखो सब अपने हिसाब से आपको टीम प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। अपने हिसाब से एनालाइज करेंगे चीज़ों को, अपने हिसाब से टीम सेट करेंगे, ठीक है। आप लोग टीम देख सकते हो बट कॉपी मत करो। कॉपी करना है तो एटलीस्ट एक दो चेंजेस अपने हिसाब से भी आप लोग कर सकते हो। बिल्कुल ही कॉपी पेस्ट करके चल रहे हो तो यार मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, ठीक है। बाकी पूरे स्टेट्स देख सकते हो, एक एक चीज़ आपके सामने है। इससे ज़्यादा भी चीज़ें मैं आपको दिखा सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, बट जितनी ज़्यादा चीज़ें मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाऊँगा ना उतना ही ज़्यादा चीज़ें आपके लिए कंफ्यूज हो जाएंगी, ठीक है। कन्फ्यूजन में चले जाओगे, एक ही प्लेयर आपको एक जगह बहुत बढ़िया परफॉर्म करता हुआ दिखेगा तो दूसरी जगह यार वही प्लेयर आपको बिल्कुल फ्लॉप जाता हुआ भी दिखेगा। तो फिर आप लोगों को वहाँ पे कन्फ्यूजन क्रिएट होगा कि भाई प्लेयर को टीम में पिक करे या फिर टीम से करे ड्रॉप। तो इस वजह से मैं आपको लिमिटेड चीज़ें प्रोवाइड करवाता हूँ, ज़्यादा चीज़ों में आपको नहीं फंसाना चाहता, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोग कहीं पे भी कंफ्यूज हो पाओ, क्योंकि अगर कन्फ्यूज़न क्रिएट हो गया ना तो आप, आप लोग देखो कभी भी एक अच्छी टीम शायद नहीं बना पाओगे, ठीक है।
अभी सीधा team कॉम्बिनेशन पे चलते बाकी प्लेइंग इलेवन देखो मैं आपको बता चुका हूँ, जेम्स बेजले नहीं खेलेंगे, वो आप लोग ध्यान में रखना। और दूसरी साइड अगर बात करूँ सिडनी थंडर की जो team है भाई, जब मैं ये वीडियो कवर कर रहा हूँ ना उस टाइम पे इनका जो स्क्वाड है वो अनाउंस नहीं किया गया है। बाकी इनका जैसे ही स्क्वाड अनाउंस होगा, अगर कोई चेंजेस होंगे इनकी team में भी, आपको Telegram Channel पर सारी अपडेट्स मिलेंगी, कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए वीडियो को स्टार्टिंग में ही आपको बोल दिया था कि दोस्तों Telegram Channel ज़रूर ज्वाइन करके रखना, लिंक आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में मिलेगा, आप लोग ज्वाइन ज़रूर कर लेना। Team कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। अब यहाँ पे देखोगे मेरा ग्यारह प्लेयर का team कॉम्बिनेशन आपके सामने, लेकिन आप लोग इसके अंदर चेंजेस कर सकते हो जो भी आपको ठीक लगे, क्योंकि पूरे तो देखो मैं आपको स्टेट्स बता चुका हूँ। एक चीज़ मैं आपको फिर से क्लियर कर रहा हूँ, जो Brisbane Heat की team है दोस्तों, इनकी team में सिर्फ एक ही चेंज होगा, यहाँ पे जेम्स बेजले की जगह पे अदर कोई प्लेयर खेलेगा नहीं खेलेगा। देखो खेले तो का वो तो कन्फर्म है, लेकिन किसको मौका मिलेगा वो कन्फर्म नहीं है, ठीक है। बाकी मैं आपको बता दूँ तेरह ही प्लेयर का इन्होंने जो है स्क्वाड अनाउंस किया, ज़्यादा कोई प्लेयर का स्क्वाड अनाउंस नहीं किया है। तो भैया कोई इतनी मतलब टेंशन लेने वाली चीज़ तो है नहीं ना, ठीक है। तो बाकी आप लोग देख लेना, जैसे ही स्क्वाड अनाउंस होगा, अगर और कोई प्लेयर मिस होगा यहाँ पे थंडर की team की साइड से, आपको टेलीग्राम पे सारी अपडेट्स मिल जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग टेलीग्राम से जुड़ोगे तो आपकी फाइनल team से कोई भी प्लेयर मिस नहीं होगा, इसलिए आपका टेलीग्राम से जुड़ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करते हैं, कॉमन पिक्स में जो आएगा वो रहेगा डैनियल सैम्स, उसके बाद में रहेगा भाई एलेक्स हेल्स, नीचे रहेगा यहाँ पे माइकल निसर, क्योंकि रिसेंटली दो मैचेज में अच्छा परफॉर्म कर चुके हैं तो उसकी वजह से इनका सिलेक्शन बढ़ेगा। अब देखो तीन तो आपके लिए कॉमन पिक्स है। अब यहाँ पे अगर, अगर आप लोग कुछ थोड़ा सा यूनिक ट्राई करना चाहो, एक अलग team कॉम्बिनेशन के साथ में चलना चाहो ना, तो आप लोग क्या कर सकते हो। देखो दोनों team में से जो भी पहले गेंदबाजी करना है, सबसे पहले उनके किसी भी एक मेन फास्ट बॉलर यानी कि पेसर को अपनी team में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में डिफरेंशियल लेके चल सकते हो, रिस्क रहेगा वो भी ध्यान रखना। चार ओवर कंप्लीट करे ऐसे बॉलर को बनाना है, ऐसे को मत बनाना जिसके ओवर हो सकता है कि कट भी हो जाए, वो गलती मत करना। जो आपको कन्फर्म लगे कि चार कंप्लीट करेगा, जैसा कि यहाँ से अगर मैं बात करूँ कन्फर्म है कि भैया यहाँ पे गुरिंदर संधू फजल हक फरूकी चार करेंगे, नेथन मैक एंड्रू का जो है कन्फर्म नहीं है, चार करे ना करे कट भी हो जाए। बाकी जैसे ही स्क्वाड अनाउंस होगा तो चीज़ें क्लियर हो पाएंगी कितने बॉलर्स के साथ में कौन सी team यहाँ पे खेलने वाली है, ठीक है, वो चीज़ें ध्यान में रखना। डिफरेंशियल में चलना है, कोलिन मनरो यहाँ पे राइली रूसो दो बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं जिनका सिलेक्शन देखोगे नॉर्मली आपको काफ़ी मिल जाएगा, बट यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन में हो सकता है इनका सिलेक्शन आपको काफ़ी कम देखने को मिले, लेकिन दोनों काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर्स हैं। आप लोग अपनी team में यूनिक जो है पिक के रूप में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों ने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया team कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी team अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।